क्या असर देखने को मिलेगा इस बार के चुनाव में वो भी देखना दिल्चस्थ होगा अगर जम्मूरीचन की बात करें तो बीचेपी की यहां बढ़त नसर आ रही है लेकिन कश्मीर में कॉंग्रेस और इंसी ने बढ़त बना करके रखी है तो एकजीट पोल जो सामने आ है वो हर्याना में कॉंग्रेस से पक्ष में जाता हुआ नसर आ रहा है लेकिन जम्मू कश्मीर में दावे अपने-पने की यह जा रहे है तो देखे कई लेर में काउंटिंग जो है उसकी प्रक्रिया चल रही है और काफी सक्त सुरक्षा व्यवस्था यहाँ पर नसर आ रही है तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर देखें काउंटिंग की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है ये पूस्टल बैलेट की काउंटिंग जो है वो चल रही है हालां की जो हमारे एक्सफर्ट से वो ये बता रहे हैं कि अमूमन ऐसा देखा जाता है कि जो बैलेट टेर फेपर की जब गिंती होती है उसके बिन जो है उसके बाद से रुज़ान आने शुरू हो जाते हैं लेकिन इस बार की चुनाव में ऐसा हर्याणा में देखने को मिल सकता है कि जैसे पूस्टल वैलेट की जो गिंती होगी उसके रुजान जो सामने आएंगे ठीक वैसा है रुजान जो है वो EVM के काउंटिंग में भी नसर आएगी तो जम्मू कश्वीर में किसकी जीत होगी य भी सवाल और इन सवालों का जबाब थोड़ी ही देर में मिलना शुरू हो जाएगा एक एक जो रुजान सामने आएंगे वो रुजान सबसे पहले आप तक पहुँचाएंगे और वो रुजान धीरे धीरे पंडाम में भी बदलते चले जाएंगे बारा बज़े का वो जो पे कुछी मिंटों में वो जो की गरती शुरू हो जाएगी और वो रुजान सबसे पहले नियुज जीटीन के इस खारी स्क्रीन में अभी आपको शुने नजर आ रहा हो